जय हिंद दोस्तों, आज का ये वीडियो है ECHS Jaipur और जबलपुर की वैकेंसी से संबंधित। दोस्तों मैं आपको बता दूं, ECHS का मतलब होता है ex serviceman contributory health scheme. दोस्तों इसमें कई पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। जयपुर और जबलपुर दोनों स्टेशन के लिए अलग अलग है। हर एक पद के लिए एजुकेशन Qualification और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलग अलग है। उसके लिए आप लोग इसका ऑफिशियल notification अप्लाई करने के पहले जरूर देख लें। दोस्तों आप लोग इसका ऑफिशियल notification मेरे टेलीग्राम चैनल पर पा सकते हैं। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग वहां पर चले जाइए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहां पर आप लोग इसका ऑफिशियल notification, ऑफलाइन फॉर्म दोनों ही देख सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी भर्ती के बारे में। इसमें चपरासी, clerk, pharmacist, data entry operator, chowkidar, Safaiwala, attendant और ड्राइवर, इतने पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों दोनों स्टेशन में अलग अलग पद है, मैं आपको फिर से बता देता हूं, आप लोग उसके लिए इसका notification एक बार जरूर देख लेना। बात करें मोड ऑफ एप्लीकेशन की, तो दोस्तों इसमें आप लोग सिर्फ और सिर्फ ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं, इसमें आप ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसमें बात करें फीस की, तो इसमें कोई भी आपका परीक्षा शुल्क नहीं पड़ेगा। मतलब आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी या फिर वुमेन हो, इसमें किसी को भी कोई भी फीस नहीं देनी है। अब बात करते हैं एज की, इसमें एज है अठारह से तिरपन साल एक्स सर्विसमैन के लिए। बाकी के जो अदर कैंडिडेट हैं, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, उनकी एज अठारह से पच्चीस साल रहेगी, जिसमें ओबीसी कैंडिडेट को इसमें तीन साल की छूट मिलेगी, मतलब अठारह से अट्ठाईस साल, और एससी एसटी को इसमें पांच साल की छूट मिलेगी, तो वो लोग अठारह से तीस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। बात करें इसमें योग्यता की, तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, हर एक पद के लिए इसमें एजुकेशन Qualification अलग अलग है, उसके लिए आप लोग इसका ऑफिशियल notification जरूर देखें। तो दोस्तों इसमें आठवीं से लेकर दसवीं, बारहवीं, स्नातक सभी पदों के लिए अलग अलग योग्यता रखी गई है, उसके लिए आप लोग इसका notification देख लें। बात करें Salary की, तो इसमें दोस्तों पदों के अनुसार ही आपकी स्टार्टिंग Salary सोलह हजार आठ सौ से लेकर अट्ठाईस हजार सौ रुपए तक मासिक है। मतलब हर पद के अनुसार से अलग अलग Salary भी इसमें रखी गई है। अब दोस्तों बात करते हैं अप्लाई डेट की, इसके लिए फॉर्म कब से अप्लाई होंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इन दोनों स्टेशन के लिए ऑफलाइन भर्ती स्टार्ट हो चुकी है, मतलब इसके फॉर्म भरने स्टार्ट हो चुके हैं, जिसमें जयपुर के लिए नौ सितंबर लास्ट डेट है, तो आप लोग इसको नौ सितंबर के पहले पहले अप्लाई कर दें। उसके बाद जबलपुर के लिए इसकी अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो है बीस सितंबर, मतलब बीस सितंबर के पहले पहले जबलपुर के कैंडिडेट अप्लाई कर दें। अब बात करते हैं आपको फॉर्म के साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाकर भेजने हैं। तो आपको ऑल एजुकेशन सर्टिफिकेट, आप अपने पद के अनुसार से अपनी योग्यता, शैक्षिक योग्यता लगाएं। आप जितने जिस भी पद के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसकी शैक्षिक योग्यता देख लें, उसके अनुसार उसमें डॉक्यूमेंट्स लगाएं। उसके बाद आपका कास्ट सर्टिफिकेट, मतलब जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, आपका करेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए। आप लोग करेक्टर सर्टिफिकेट अपने ग्राम प्रधान से, विधायक से, या फिर आप लोग अपने प्रधानाचार्य से, या फिर किसी गजटेड ऑफिसर मतलब सरकारी ऑफिसर से बनवा सकते हैं। उसके बाद आपका मेडिकल सर्टिफिकेट होना चाहिए, आप लोग मेडिकल सर्टिफिकेट अपने जिला अस्पताल से बनवा सकते हैं। और एक्स सर्विसमैन उसमें अपनी डिस्चार्ज बुक की एक फोटोकॉपी जरूर लगाएं। और दोस्तों ध्यान रहे, आप जितने भी डॉक्यूमेंट्स इस फॉर्म के साथ अटैच करेंगे सारे फोटोकॉपी होनी चाहिए, उसमें आपको कोई भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं लगाने हैं और सारे डॉक्यूमेंट्स आपको सेल्फ अटेस्टेड कर कर ही लगाने हैं। और दोस्तों आप लोग जिस लिफाफे में अपने फॉर्म को भरकर भेजेंगे उस लिफाफे के ऊपर आपको एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट, आप, आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जैसे आप क्लर्क के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो फॉर्म के ऊपर क्लर्क लिख दें। जो लोग डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए लिख रहे हैं तो डाटा एंट्री ऑपरेटर लिख दें। जो लोग ड्राइवर के लिए अप्लाई करें तो ड्राइवर लिख दें। मतलब अपने पद का नाम फॉर्म के ऊपर जरूर लिखें। और इसके साथ ही साथ आपको अपनी कैटेगरी भी लिखना है कि आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आप अपनी कैटेगरी, कैटेगरी का नाम लिफाफे के ऊपर जरूर लिखें। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो भर्ती निकाली गई है ये भर्ती परमानेंट है, कॉन्ट्रैक्ट में है या संविदा आधार में है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो भर्ती निकाली गई है संविदा बेस पर भर्ती है या कोई परमानेंट भर्ती नहीं है, या एक साल के लिए भर्ती की जा रही है। इसलिए आप लोग फॉर्म अप्लाई करने के पहले इसके बारे में सोच और समझ ले, तभी इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करें। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें कौन से कैंडिडेट को प्राथमिकता दी जाएगी। तो दोस्तों जो लोग एक्स सर्विसमैन है पहले उनको प्राथमिकता दी जाएगी। अगर उस पोस्ट के लिए इनको एक्स सर्विसमैन नहीं मिलेगा तभी सिविलियन कैंडिडेट को इसमें प्राथमिकता दी जाएगी। ये चीज उन्होंने इसके ऑफिशियल notification में साफ साफ लिखा है। उसके लिए आप लोग इसका ऑफिशियल notification शुरू से लेकर अंत तक एक बार जरूर लास्ट तक अच्छी तरीके से पढ़ ले, जिससे आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएं। उसके बाद ही आप लोग इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना। और दोस्तों मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूं, आप लोग इसका official notification plus offline form दोनों ही मेरे टेलीग्राम चैनल पर पा सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है नीचे कमेंट करें, मैं।